नमस्कार साथियों, ASP Coaching Jaipur के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। एक बार सभी लोग कमेंट करेंगे कि वॉइस क्लियर आ रही है और विजिबल प्रॉपर हो रहा है, ठीक है। विकास कुमार, कृष्णा जाट, अशोक पाल, अनमोल वशिष्ठ, मनकेश मोरवाल, सभी का स्वागत है। महिमा चौधरी, सभी लोग जुड़ चुके हैं और जो लोग जुड़ चुके हैं वो इस ग्रुप को सारे ग्रुप्स के अंदर जो लिंक है इसको शेयर कर दीजिए, जिससे ज्यादा से ज्यादा बच्चे अपनी क्लास के अंदर जुड़ सके। आज का हमारा टॉपिक है एग्रीकल्चरल मेट्रोलॉजी। क्या है? एग्रीकल्चरल मेट्रोलॉजी। इसके बारे में आज हम चर्चा करेंगे। जैसा कि सभी लोग बोल रहे थे कि सर हिंदी में भी क्वेश्चन लाया करो, इंग्लिश में हमारे को कम समझ में आता है, तो आज से दोनों लैंग्वेज में आपके लिए क्वेश्चन भी आ गए हैं, ठीक है। तो ये है हमारा आज का पहला क्वेश्चन। शिवम सेन जुड़ चुके हैं, नरेंद्र कुमार मीना जुड़ चुके हैं, Ashok Pal, Ashok Pal good evening sir, good evening सभी को गुड इवनिंग, ठीक है। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन, ए, ए स्टेज और condition of atmosphere at a given place and at a given time. एक निश्चित समय व स्थान हेतु वातावरण की स्थिति क्या कहलाती है? ऑप्शन नंबर ए है एटमॉस्फेयर, ऑप्शन नंबर बी है ट्रोपोस्फेयर, ऑप्शन नंबर सी है climate and option number D है वेदर। फटाफट से कमेंट कर देंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। बसंत मीना, राम राम सर जी, राम राम सभी को राम राम, ठीक है। रॉ एजेंट, रॉ एजेंट भी पहुंच चुके हैं, ओके ओके ओके। फटाफट अब अपने अपने आंसर कमेंट कर दीजिए। अनमोल कमेंट कर रही हैं, सी डी कमेंट कर रही हैं। sitaram bhakhar सर जी की क्लास, हाँ sitaram bhakhar सर जी भी जल्दी क्लास लेंगे, ठीक है। अभी इसका राइट आंसर कमेंट करें। मनकेश मोरवाल डी कमेंट कर रहे हैं, यशवीर डी कमेंट कर रहे हैं, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया आंसर आ रहे हैं सभी लोगों के। अपने अपने जो आंसर है फटाफट चिपका दीजिए, इतना टाइम नहीं लगना चाहिए, ठीक है। बहुत बढ़िया, सभी लोगों के एकदम राइट आंसर है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वेदर। देखो क्वेश्चन क्या पूछा है, एक निश्चित समय में क्या आ गया, एक निश्चित समय आ गया और एक निश्चित स्थान आ गया, इन दोनों में आपसे पूछा जा रहा है, ठीक है। तो इसके लिए अगर आप यहाँ पे निश्चित समय नहीं आता, निश्चित स्थान नहीं आता, ठीक है, तो तो क्या आ जाता अपना आंसर, क्लाइमेट आ जाता। लेकिन यहां अपन को दिया हुआ है निश्चित समय, एक पर्टिकुलर टाइम, और एक पर्टिकुलर टाइम के अंदर अपन से वातावरण की स्थिति पूछी जा रही है, तो इसे क्या कहा जाता है, वेदर कहा जाता है। अगर आपको पूछा जाता कि a weather condition over a long period time और ओवर ए लॉन्ग रीजन, मतलब लंबे क्षेत्र के लिए और लंबे टाइम के लिए पूछे जाती, ठीक है। यहां पर मेनली क्या आता, या तो लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम आता, लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम आता, Long period of time आ जाता। दूसरा क्या आ जाता है यहां पर, पहला पॉइंट तो यह आता, दूसरा आता लार्जेस्ट एरिया। क्या आ जाता, लार्जेस्ट एरिया। भाई एरिया भी बड़ा हो, टाइम का भी कोई पता नहीं, उस स्थिति में वातावरण की जो स्थिति होती है उसे क्लाइमेट कहते हैं। और जलवायु एक छोटे पर्टिकुलर जो वेदर होता है, मौसम, वो छोटे पर्टिकुलर एक स्थान के लिए होता है। बात करें एटमॉस्फेयर, वातावरण क्या होता है, तो वातावरण होता है दोस्तों कलरलेस, टेस्टलेस, ऑर्डरलेस जो मिक्सर होता है गैसों का, उसे हम क्या कहते हैं, वातावरण कहते हैं, जो सराउंडेड होता है किसके, अर्थ के। अर्थ के चारों ओर कलरलेस, टेस्टलेस गैसों का मिश्रण क्या कहलाता है, एटमॉस्फेयर है, एटमॉस्फेयर कहलाता है। बात करें ट्रोपोस्फेयर, तो ट्रोपोस्फेयर क्या है, एटमॉस्फेयर की सबसे पहली लेयर, सबसे लोअर लेयर, सबसे निचली वाली जो लेयर है वो कौन सी है, ट्रोपोस्फेयर। तो इसमें लिख लीजिए lower most layer, lower most layer, lower most layer of atmosphere, of atmosphere. Atmosphere की लोअर मोस्ट लेयर ट्रोपोस्फेयर कहलाएगी, ध्यान रख लीजिएगा। और एटमॉस्फेयर क्या होता है, ये होता है दोस्तों colourless, colourless, tasteless, colourless, tasteless gases, gases surrounded, surrounded the earth. Earth के चारों ओर जो टेस्टलेस वगैरह जो गैसें पाई जाएंगी, सारी गैसों का जो मिक्सर होगा उसे हम क्या कहते हैं, एटमॉस्फेयर या वातावरण कहते हैं। ठीक है, तो ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, फटाफट एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, the word climate derive from. ठीक है, क्लाइमेट शब्द किस भाषा से लिया गया है? बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है किन भाषा से लिया गया है, तो फटाफट बता दीजिए क्लाइमेट किस भाषा से लिया गया है। अंकित कुमार, सुप्रिया, ओके, सुप्रिया चौधरी नमस्ते सर, नमस्ते। रॉ एजेंट बहुत बढ़िया, देवराज डी कमेंट कर रहे हैं, शिव कुमार बहुत बढ़िया, नमस्कार सभी को नमस्कार। अब इसका राइट आंसर कमेंट करेंगे, ठीक है। यशवीर कमेंट कर रहे हैं सी, काजल कमेंट कर रही हैं, बसंत बी कमेंट कर रहे हैं, बसंत बी कमेंट कर रहे हैं, ठीक है। शिव ए कमेंट कर रहे हैं, सुरेश चौधरी सी कमेंट कर रहे हैं, मनके सी कमेंट कर रहे हैं, ओके। अनुज, हमारा भी नाम लीजिए sir, Anuj Kumar, okay. Devraj Jat A comment कर रहे हैं, काजल सी, महिमा चौधरी सी, मनके सी, ठीक है। कुछ लोग ए भी कमेंट कर रहे हैं, कुछ बी भी कमेंट कर रहे हैं, कुछ लोग सी कमेंट कर रहे हैं, ऋषभ वगैरह, हरिओम वगैरह, ठीक है। तो जो लोग ए कमेंट कर रहे हैं, बी कमेंट कर रहे हैं, उनको मैं बता दूं, अरेबिक जो शब्द है, मेनली आपको एग्रीकल्चर में एक ही याद रखना है, मॉनसून वर्ड के बारे में। किसके बारे में? मॉनसून, या फिर आप बोल सकते हो मौसम। आपसे पूछा जाए मॉनसून या मौसम किस भाषा का शब्द है, ठीक है, मेनली अरेबिक में यही पूछा जाता है, तो ध्यान रखना किसका हो जाएगा दोस्तों, ये हो जाएगा अपना अरेबिक भाषा का। बात करें दोस्तों लैटिन वर्ड, किसकी बात करें? लैटिन, जिन वर्ड के पीछे मेनली कल्चर लगा है, क्या लगा है? कल्चर लगा है, वो आ जाते हैं, ठीक है। लॉजी की बात करें, जिनके पीछे ग्रीक की बात करें, जिनके पीछे लॉजी शब्द लगा हुआ था, वो सारे के सारे शब्द किसमें आते हैं? ग्रीक के अंदर आते हैं। तो ध्यान रखना क्लाइमेट के पीछे वैसे कोई लॉजी वगैरह नहीं लिखा हुआ, ठीक है, फिर भी ये किसके अंदर आ जाएगा? ग्रीक के अंदर आ जाएगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। बहुत बढ़िया सर, हमें आ, सर हमें नहीं पता है, ओके ओके ओके, कोई बात नहीं। In meteorology the word meteoros denote, देखो मेटेरोलॉजी जो वर्ड है इसके अंदर एक शब्द आता है मेटेरोज, उस मेटेरोज शब्द का क्या अर्थ है? मेट्रोलॉजी में मेट्रो शब्द क्या दर्शाता है? अबोव द अर्थ, भूमि के ऊपर की सतह, एटमॉस्फेयर वातावरण, बोथ और नन। फटाफट अपने अपने राइट आंसर कमेंट कर दीजिए। बहुत बढ़िया, मोहित गुजर, अंकित कुमार, सुप्रिया चौधरी, अनुज कुमार, नितेश पाल, ऋषभ, सौरभ, सभी लोगों के एकदम राइट आंसर है। ऋषभ, अनुज, ठीक है, काजल कमेंट कर रही हैं ए, ऋषभ कमेंट कर रहे हैं ए, ऋषभ और काजल कमेंट कर रहे हैं ए, एसपी लवर कमेंट कर रहे हैं बी, अनमोल कर रही हैं सी, अनमोल ए कमेंट कर रही हैं, यशवीर सी कमेंट कर रहे हैं, सुरेश ए कमेंट कर रहे हैं, बहुत बढ़िया, हरिओम सी कमेंट कर रहे हैं, मनकेश ए, गुरुजी इसकी पीडीएफ मिल, मिलेगा, ठीक है, इसकी पीडीएफ आज से पक्का डलवाएंगे आपके ग्रुपों में, जितनी भी क्लास हो गई सारी पीडीएफ मैं आज डलवा के जाऊंगा, ठीक है। महिमा चौधरी, देवराज, बसंत, शिव, बहुत बढ़िया, ठीक है। मोस्टली लोगों के आंसर गलत है सिवाय एक दो जनों के, ठीक है। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों बोथ बी, ठीक है, बोथ इसका राइट आंसर हो जाएगा, बोथ ए एंड बी इसका क्या हो गया right answer. Above the surface, भूमि की ऊपरी सतह, अरे भूमि की ऊपरी सतह वातावरण नहीं होती क्या? जो लोग ए कमेंट कर रहे हैं ये बताइए वातावरण भूमि के नीचे होता है क्या, ऊपर ही होता है, ठीक है। तो बोथ इसका राइट आंसर हो जाएगा, ध्यान रखिएगा, कौन सा हो जाएगा? बोथ हो जाएगा। सुप्रिया चौधरी एकदम राइट आंसर है, बोथ होगा, ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is the first scientist attempt to classify the climate? सर्वप्रथम किस वैज्ञानिक ने जलवायु का वर्गीकरण किया? फटाफट कमेंट करेंगे, बहुत बढ़िया है क्वेश्चन आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। ऑप्शन नंबर एक है कोपेन, ऑप्शन नंबर बी है ट्रोल, ऑप्शन नंबर सी है थॉर्नवेट एंड ऑप्शन नंबर डी है डेकैंडोले। फटाफट कमेंट कर दीजिए। Shiv Kumar my answer is right, बहुत बढ़िया, हाँ देखा था राइट है। सर मेरा कमेंट लेफ्ट लेट शो हो रहा है क्या? आपके नेटवर्क में इशू होगा अगर आपका कमेंट लेट हो रहा है तो। काजल कमेंट कर रही है कोपेन।
हरिओम डी कमेंट कर रहे हैं, गणेश ए कमेंट कर रहे हैं, सुरेश चौधरी डी कमेंट कर रहे हैं, मनकेश ए कमेंट कर रहे हैं, ऋषभ ए कमेंट कर रहे हैं, Basant Meena A, Suresh Chaudhary A, Devraj D comment कर रहे हैं, बसंत मीना ए कमेंट कर रहे हैं, ठीक है। मोस्टली लोग ए और डी के अंदर कंफ्यूज है, ध्यान रखिएगा। मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा है सर्वप्रथम, मैंने क्या पूछा है आपसे? सर्वप्रथम पूछा है। इसका राइट आंसर होगा डी। कौन सा होगा? डी। मेनली लोगों ने ए कमेंट किया है, ध्यान रखना। सबसे पहले डी कैंडोले साहब ने कब किया था? 1900 के अंदर। सन 1900 के अंदर सबसे पहले डी कैंडोले ने क्लाइमेट का क्लासिफिका क्लासिफिकेशन किया था। इसके बाद हम बात करें दोस्तों, इसके बाद में 1956 के समय, सॉरी 1936 के लगभग कोपेन साहब ने किया। कब किया? 1936। ट्रोल साहब का भी आप लोगों को कई बार पूछ लिया जाता है, 1965 में किया था ट्रोल ने, ठीक है। ये तीनों डेट मेनली एग्जाम के अंदर पूछी जाती है और दे भी रखी है, ठीक है। तो डी कैंडोले ने 1900 में किया था, ट्रोल ने 1965 में किया था, कोपेन ने 1936 के अंदर किया था। कई बार पूछा जाता है कोपेन साहब ने किस आधार पर किया था, क्या किस आधार पर किया था? तो ध्यान रखना वेजिटेशन, वनस्पति के आधार पर, वेजिटेशन के आधार पर, वनस्पति के आधार पर वर्गीकरण दिया था। किसके आधार पर दिया था दोस्तों? वनस्पति के आधार पर वर्गीकरण दिया था। ये चीज आप लोगों को ध्यान रखनी है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट, इसका फटाफट एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना Koppen and Thornthwaite classification, classified the basis of, classified the climate. यहां पर क्या आएगा? क्लाइमेट आएगा, ठीक है। क्लासिफाइड द क्लाइमेट, थॉर्नवेट और जो कोपेन है उन्होंने जलवायु को किस आधार पर बांटा? फटाफट कमेंट कर दीजिए अपना अपना right answer. Option number A है मौसम एलिमेंट, ठीक है, वेदर एलिमेंट, और दो है। ऑप्शन नंबर बी है पीई इंडेक्स और डिस्ट्रीब्यूशन, नेक्स्ट है vegetation, both A and B. फटाफट कमेंट कर दीजिए। Shivam Tyagi, top facts Ankit, twelfth agriculture के नोट्स चाहिए, ट्वेल्थ एग्रीकल्चर के नोट्स भी एएसपी में आ जाइए, आप लोग मिल जाएंगे, ठीक है। आ, सर क्लास के क्लास के लास्ट में जरूर बता दीजिएगा कि पीडीएफ हम लोगों को कैसे मिलेगी, आज कंफर्म आप लोगों को बता दिया जाएगा। फटाफट इसका राइट आंसर कमेंट करें, ठीक है। शिवम त्यागी सी कमेंट कर रहे हैं, ऋषभ डी कमेंट कर रहे हैं, यशवीर डी कमेंट कर रहे हैं, कि गणेश डी कमेंट कर रहे हैं, सुनेश, रवीना प्रजापत, मनकेश, महिमा, देवराज, मनकेश, ऋषभ, बहुत बढ़िया, बसंत, तनु, शर्मा, मनकेश, रवीना प्रजापत, सभी लोगों का मेनली राइट आंसर है दोस्तों। क्या है राइट आंसर है? बोथ ए एंड बी, ठीक है। तो कोपेन और थर्नवेट का पीछा मैंने, तो इन दोनों ने दोस्तों option number A and B आपका राइट आंसर हो जाएगा, वेदर एलिमेंट और पीई इंडेक्स एंड डिस्ट्रीब्यूशन। कोपेन ने कब दिया था? अभी मैंने आप लोगों को बताया कब दिया था, ये दिया था लगभग दोस्तों कोपेन साहब ने दिया था लगभग 1936 के अंदर। कब दिया था? 1936 में दिया था। और इन्होंने क्लाइमेट को दोस्तों ध्यान रखना, क्लाइमेट को इन्होंने पांच ग्रुप्स में बांटा था। कितने ग्रुप्स में बांटा? पांच ग्रुप्स में बांटा। कब दिया था? 1936 में दिया था, पहली बात, ठीक है। कोपेन साहब की बात बता रहा हूं। दूसरी बात करें पी इंडेक्स से, ये किसने दिया था? ये दिया था हमारे कोपेन साहब ने। बात करें पीई इंडेक्स की दोस्तों, पीई इंडेक्स एंड डिस्ट्रीब्यूशन के हिसाब से दिया था दोस्तों किसने? थॉर्नवेट साहब ने। और थॉर्नवेट साहब ने दोस्तों इसे दिया था, ये ध्यान रखना, पीई इंडेक्स से थॉर्नवेट ने, थॉर्नवेट ने दिया था। ये चीज भी आप लोगों को ध्यान रखनी है। वेजिटेशन के आधार पर किसने दिया था? डी कैंडोले ने। किसने दिया था? डी कैंडोली ने दिया था 1900 के अंदर। कब दिया था? सन 1900 के अंदर दिया था। टॉप फैक्ट्स सुप्रिया बहुत बढ़िया, महिमा बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया आंसर आ रहा है सभी लोगों का, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं Troll classification of the climate on the basis of. Troll ने जलवायु का वर्गीकरण किस आधार पर किया था? ठीक है, ऑप्शन नंबर ए है weather element, option number B है humid month and temperature, option number C है वेजिटेशन, ऑप्शन नंबर डी है PE index and distribution of rainfall. फटाफट इसका राइट आंसर कमेंट कर दीजिए, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है 316वां, ठीक है, बहुत ज्यादा आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। सुरेश चौधरी कमेंट कर रहे हैं, बहुत बढ़िया। आ, सी कमेंट कर रहे हैं, यशवीर बी कमेंट कर रहे हैं, ठीक है, आ, अनमोल बी कमेंट कर रही हैं, ठीक है, और शिवम त्यागी नहीं पढ़ रहे, नहीं पढ़ पाते हैं सारे, क्या नहीं पढ़ पाते हैं सारे? शिवम कुमार ओके, यशवीर, सुप्रिया, महिमा, मोस्टली लोग बी कमेंट कर रहे हैं, बहुत बढ़िया। Raveena okay, Mankesh sir question number 314 बार दिखा दो, जरूर दिखाएंगे एक बार, ठीक है, इस क्वेश्चन को कंप्लीट कर लेते हैं। अब बात करें दोस्तों ट्रोल का क्लासिफिकेशन, किसकी बात करें हम? ट्रोल के क्लासिफिकेशन की बात कर रहे हैं। जो ट्रोल साहब है इन्होंने क्लासिफिकेशन दिया था ह्यूमिड मंथ के और टेम्परेचर के आधार पर। किसके आधार पर दिया था? ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ध्यान रखना। ट्रोल का क्लासिफिकेशन ह्यूमिड मंथ और टेम्परेचर के आधार पर आया था। कब आया था यह भी लिख लीजिए, यह आया था दोस्तों 1965 के अंदर। कब दिया गया था? 1965 में दिया गया था। ध्यान रख लेना, आपसे पूछा जाए क्लाइमेट का ऐसा क्लासिफिकेशन जो एग्रीकल्चर के लिए सुटेबल है, किसके लिए सुटेबल है? एग्रीकल्चर के लिए सुटेबल है, कृषि के लिए सुटेबल है, तो राइट आंसर भी कौन सा हो जाएगा? ट्रोल का क्लासिफिकेशन। ठीक है, तो this is suitable for agriculture, suitable for suitable for agriculture. ध्यान रखना एक और बात, इस क्लाइमेट को इक्रीसेट, जो इक्रीसेट इंस्टीट्यूट है दोस्तों, उसने भी अडेप्ट कर रखा है। ठीक है, ध्यान रखना, इंटरनेशनल सेंटर जो अपना हैदराबाद में है, इसने भी इसको अडेप्ट किया हुआ है। ठीक है, तो adopted by adopted by adopted by ICRISAT, ICRISAT, ध्यान रखना, international research institute for semi arid, ठीक है, ट्रॉपिक्स, इसका फुल फॉर्म होगा। ठीक है, तो इस चीज का आप लोगों को ध्यान रखना है। तीनों पॉइंट कब दिया गया था? उन्नीस सौ पैंसठ में दिया गया था। सुटेबल फॉर एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर के लिए सुटेबल है। थर्ड पॉइंट आप लोगों को याद रखना है कि this is adopted by ICRISAT Hyderabad. किसके द्वारा इक्रीसेट किया गया है, अडॉप्ट किया गया है? इक्रीसेट हैदराबाद के द्वारा किया गया है। सुप्रिया चौधरी एकदम राइट आंसर कमेंट कर रही है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, lower most layer of the atmosphere is known as, वातावरण की सबसे निचली परत। क्या पूछा है क्वेश्चन में? वातावरण की सबसे निचली परत क्या कहलाती है? फटाफट राइट आंसर कमेंट कर दीजिए। ऑप्शन नंबर ए है ट्रोपोस्फीयर, ऑप्शन नंबर बी है मीजोस्फीयर, ऑप्शन नंबर सी है stratosphere and option number D है थर्मोस्फीयर। फटाफट इसका राइट आंसर कमेंट कर दीजिए। बहुत ज्यादा सिंपल क्वेश्चन है अगर इस टॉपिक से बात की जाए तो। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। यशवीर कमेंट कर रहे हैं ए, गणेश ए कमेंट कर रहे हैं, मनकेश ए कमेंट कर रहे हैं, Suresh Chaudhary A, Mankesh Morwal A, Raveena Prajapat A, Hariom A comment कर रहे हैं, बहुत बढ़िया। गणेश ए कमेंट कर रहे हैं, सुप्रिया ए कमेंट कर रही हैं, महिमा ए कमेंट कर रही हैं, एग्री लाइफलाइन डी कमेंट कर रहे हैं। ओहो हो, ठीक है, बहुत बढ़िया। Mankesh R J Raj Verma okay A comment कर रहे हैं, ठीक है, बहुत बढ़िया। जिन लोगों ने ए कमेंट किया है उन सभी का राइट आंसर है, सिवाय एक दो बच्चों के जिन्होंने डी भी कमेंट कर दिया। ठीक है, उन्होंने कैसे कमेंट किया ये भी बताएंगे। ठीक है, राइट आंसर हो जाएगा ट्रोपोस्फीयर। कौन सा हो जाएगा? ट्रोपोस्फीयर। वातावरण की सबसे निचली लेयर पूछी है, क्या पूछी है? वातावरण की सबसे निचली लेयर पूछी है। अरे सबसे निचली लेयर होती है ट्रोपोस्फीयर। कई बार इसकी आपसे हाइट पूछ ली जाती है दोस्तों, तो ध्यान रखना इसकी जो हाइट होती है, क्या पूछी जाती है? हाइट पूछी जाती है। इसकी हाइट होती है दोस्तों आठ से अट्ठारह किलोमीटर। कितनी होती है? आठ से अट्ठारह किलोमीटर होती है। आठ होती है दोस्तों। कई बार इनमें डिफरेंट तरीके से क्वेश्चन आती है। ठीक है, तो आठ तो होती है पोलर से। आठ कहां से होती है क्वेश्चन पूछा जाए ठीक है, अगर आपसे पूछा जाए कि पोलर से बताइए तो पोलर से 8 किलोमीटर, और इक्वेटर से पूछी जाए किससे दोस्तों, अगर आपसे पूछ रहे हैं इक्वेटर से तो क्या हो जाएगा, 18 किलोमीटर हो जाएगा। तो इक्वेटर से कितना हो जाएगा, 18 हो जाएगा, पोलर से 8 किलोमीटर हो जाएगा। ये चीज आप लोगों को ध्यान रखनी है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। 8 kilometre from polar to 18 kilometre from equator, very good very good, बहुत बढ़िया। तो all weather phenomena comes under in this sphere, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, ठीक है, बहुत बढ़िया आंसर आया किसका, सुप्रिया का, मनकेश का, ऋषभ का, सभी लोगों का एकदम राइट आंसर आ रहा है। ध्यान रखना मीजोस्फीयर, मीजोस्फीयर होती दोस्तों बीच वाली, जो स्ट्रेप्टोस्फीयर और ट्रोपो, पहली लेयर हो गई स्ट्रेप्टोस्फीयर, दूसरी मीजो, तीसरी स्ट्रेप्टो और चौथी थर्मोस्फीयर। तो ये दूसरी लेयर होती है मीजोस्फीयर, और ये पाई जाती है ट्रोपोस्फीयर और स्ट्रेप्टोस्फीयर के बीच में। क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, सीधा सा सिंपल सा क्वेश्चन आता है, the layer of atmosphere which is lie between the troposphere and stratosphere, मतलब ट्रोपोस्फीयर और स्ट्रेप्टोस्फीयर के बीच में पाई जाने वाली लेयर का नाम बताइए, तो राइट आंसर होता था ऑप्शन नंबर बी। अगर आपसे पूछी जाए सेकंड मेजर एटमॉस्फेरिक लेयर, ठीक है, पहली मेजर तो ये है, फर्स्ट मेजर ये है, ध्यान रखना, first major, first major layer कौन सी है, ट्रोपोस्फीयर, सेकंड मेजर स्ट्रेप्टोस्फीयर, ध्यान रखना। और थर्मोस्फीयर की बात करें तो ये सबसे अंदर की लेयर होती है, इनर मोस्ट लेयर होती है, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करते हैं, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए अगर लिखना चाहें तो। नेक्स्ट क्वेश्चन है the all weather phenomena like rain, fog, frost, clouds occur in the zone of. मौसम की सभी घटनाएं जैसे वर्षा, धुंध, कोहरा, बादल कौन से जोन के अंदर होते हैं? Troposphere, stratosphere, mesosphere and thermosphere. फटाफट अपने अपने राइट आंसर कमेंट कर दीजिए। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया कमेंट्स आ रहे हैं, फटाफट अपने अपने आंसरों को चिपका दीजिए, कमेंट बॉक्स को भर दीजिए। बहुत बढ़िया आंसर आ रहा है सभी लोगों के। सुप्रिया कमेंट करिए ट्रोपोस्फीयर, मनकेश ए कमेंट कर रहे हैं, ऋषभ भी कमेंट कर रहे हैं, ओके, रवीना प्रजापत ए कमेंट कर रही हैं, अनमोल ए कमेंट कर रही है, बसंत मीना ए कमेंट कर रहे हैं, कुशाल नागर ए कमेंट कर रहे हैं, महिमा ए कमेंट कर रही है, Basant agri life line C comment कर रहे हैं। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, सभी लोगों का राइट आंसर है। राज वर्मा ए कमेंट कर रहे हैं, हरिओम ए कमेंट कर रहे हैं, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ट्रोपोस्फीयर इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगर आपसे पूछा जाता है वेदर फिनोमिना, अरे मौसम संबंधित, जैसे रेन की, फॉग की, फ्रॉस्ट की, क्लाउड, ये सभी घटनाएं कौन से जोन में हो रही है? अरे ट्रोपोस्फीयर सबसे निचला जो जोन है, हमारे जो सबसे पास जोन है, उसमें हो रही है। क्वेश्चन स्ट्रेप्टोस्फीयर में ध्यान रखना सबसे गर्म लेयर होती है और ओजोन भी इसी में पाई जाती है, ठीक है। तो आप लोगों को ध्यान रखनी है वार्मेस्ट लेयर। आपसे पूछी जाए वातावरण की सबसे गर्म लेयर तो स्ट्रेटोस्फीयर आ जाएगा। वार्मेस्ट लेयर होती है, कौन सी होती है? वार्मेस्ट होती है। दूसरी बात ध्यान रखना, इसी के अंदर, इसी के अंदर दोस्तों ओजोन लेयर पाई जाती है। क्वेश्चन सिंपल सा पूछा जाता है, ozone layer present in which which atmospheric layer? Ozone किस एटमॉस्फेरिक लेयर में पाई जाती है? ध्यान रखिएगा स्ट्रेटोस्फीयर इसका राइट आंसर आ जाएगा। मीजोस्फीयर की बात करें दोस्तों, मीजोस्फीयर के अंदर क्लाउड होते हैं। क्लाउडी रीजन पूछा जाए मीजोस्फीयर आ जाएगा। कौन सा आ जाएगा? क्लाउड, ठीक है, क्लाउड रीजन, क्लाउड रीजन पूछा जाए तो किसके अंदर आ जाएगा? मीजोस्फीयर के अंदर जाएगा, ठीक है। दूसरी बात ध्यान रखना, इसके अंदर क्लाउड के अलावा ये होती है कोल्डेस्ट लेयर। कौन सी होती है? कोल्डेस्ट, कोल्डेस्ट लेयर होती है सबसे ठंडी वातावरणीय लेयर, ठीक है। सबसे ठंडी पूछी जाए मीजोस्फीयर, सबसे गर्म पूछी जाए स्ट्रेटोस्फीयर। अगर आपसे ये सारी घटनाएं पूछे तो ट्रोपोस्फीयर हो जाएगा, ठीक है। थर्मोस्फीयर की बात करें, थर्मोस्फीयर के अंदर दोस्तों long long distance radio communication होता है, ठीक है। या फिर कई बार पूछ लिया जाता है गैस लेस लेयर, ठीक है, इसको आप लोग बोल सकते हो गैस लेस लेयर, इसके अंदर गैस नहीं पाई जाती, ठीक है। ये क्वेश्चन 2021 प्री पीजी एग्जाम में पूछा हुआ है कि आयन जो मोबाइल होता है उसकी जो रेडियो कम्युनिकेशन होता है या लॉन्ग डिस्टेंस कम्युनिकेशन होता है वो कौन सी लेयर के अंदर हुआ है। क्वेश्चन आया है प्री पीजी के अंदर, किसके अंदर आया है? प्री पीजी एग्जाम के अंदर पूछा हुआ है 2021 या 2020 में से क्वेश्चन है कि लॉन्ग डिस्टेंस रेडियो कम्युनिकेशन किस लेयर के अंदर होता है। ध्यान रखना थर्मोस्फीयर, इसमें जगह बची नहीं है लिखने के लिए, आप लोग लिख लीजिए, मैं वापस रिपीट कर देता हूं। Long distance radio communication is occur in thermosphere, thermosphere के अंदर पाए जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों ओजोन लेयर प्रेजेंट इन, ये क्वेश्चन पूछा हुआ है सुपरवाइजर जेट वगैरह में कम से कम 10-10 बार आए हुए क्वेश्चन है, बहुत ज्यादा इजी क्वेश्चन है। अब इसका राइट आंसर आना चाहिए, मैंने आपको बता भी दिया। ऑप्शन नंबर एक है ट्रोपोस्फीयर, ऑप्शन नंबर बी है स्ट्रेटोस्फीयर, ऑप्शन नंबर सी है mesosphere and option number D है थर्मोस्फीयर। फटाफट कमेंट कर दीजिए, फटाफट कमेंट कर दीजिए, इसका राइट आंसर क्या होगा, इसका राइट आंसर क्या होगा। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया आंसर आ रहा है सभी लोगों के। यशवीर, ऋषभ, आ, अपना उमेश, सुरेश चौधरी, यशवीर, अनमोल भी कमेंट कर रहे हैं, आ, सुप्रिया स्ट्रेप्टोस्फेयर कमेंट कर रही हैं, बहुत बढ़िया, ठीक है। कुशाल नागर, बसंत, मनके, सुनील, बहुत बढ़िया, सभी लोगों का राइट आंसर है दोस्तों। Option number B is hundred percent right answer, ठीक है। ये चीज आप लोगों को ध्यान रखनी है। मैंने आप लोगों को इसकी क्या बता दी थी, इसकी मैंने आपको बताई थी हाइट आठ से 18 किलोमीटर बताई थी। ध्यान रखना, कई बार इसकी भी पूछ ली जाती है। तो इसकी हाइट होती है 20 से 48 किलोमीटर। कितनी होती है? 20 से 48 किलोमीटर होती है। कई बार आपसे मीजोस्फीयर की पूछ ली जाए तो मीजोस्फीयर की होती है 50 से 80। कितनी होती है? 50 से 80। पूछी जाए अगर आपसे थर्मोस्फीयर की पूछे कोई तो 80 से 1600 किलोमीटर हो जाएगा, 80 से 1600 किलोमीटर हो जाएगा। ये तीनों हाइट याद रखनी है। अब अपनी बात हो रही है किसके ऊपर? ओजोन लेयर के ऊपर। किसके ऊपर हो रही है? ओजोन लेयर के ऊपर हो रही है। तो ये हो जाएगा बी। और ट्रोपोस्फीयर के अंदर मैंने आपको अभी बताया था, एक तो ये क्या है दोस्तों, क्या है इसके अंदर वेदर फिनोमिना होता है। क्या होता है? वेदर फिनोमिना। वेदर फिनोमिना सारी की सारी मौसम संबंधित घटनाएं, फिनोमिना, वेदर फिनोमिना यानी मौसम की घटनाएं। कैसी मौसम की घटनाएं? जैसे लाइक, लाइक भाई साहब फोग बन रही है, ठीक है, क्लाउड बन रहे हैं, रेनफॉल आ रही है, सारे कहां से होते हैं? ट्रोपोस्फीयर से होते हैं। मीजोस्फीयर आप सभी को बता दिया गया है, सबसे ठंडा लेयर होता है। कौन सा होता है? कोल्डेस्ट होता है, कोल्डेस्ट रीजन है। स्ट्रेटोस्फीयर अपना ये हो ही गया ओजोन लेयर। इसके अलावा दूसरे भी याद कर सकते हो आप, वार्मेस्ट होता है। क्या होता है? वार्मेस्ट लेयर होती है, ठीक है। तो दोनों तीनों चीजें आप लोगों को ध्यान रखनी है दोस्तों, ये चीज मैं आपको पहले भी बता चुका हूं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं सर। आ, पर आ, किरणों की पराबैंगनी, हाँ बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया राज वर्मा, बहुत बढ़िया, ठीक है, बहुत बढ़िया, राइट आंसर है आप लोगों का। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, आ, जब तक मैं पानी पी लेता हूं आप लोग इसका राइट आंसर कमेंट करेंगे। Concentration of CO2 in atmosphere by weight percent. देखो क्वेश्चन समझ लेना, बहुत हार्ड क्वेश्चन है, बहुत इजी लग रहा होगा देखने में, लेकिन बहुत ज्यादा हार्ड क्वेश्चन है। वजन के अनुसार वातावरण में CO2 की सांद्रता होती है, परसेंटेज में क्वेश्चन बताना है आपको राइट आंसर, ठीक है। इसका राइट आंसर कमेंट करेंगे, इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर एक है 0.030, ऑप्शन नंबर बी, बी है 0.30, ऑप्शन नंबर सी है 0.045, ऑप्शन नंबर डी है 1.25282, ठीक है। सागर बी कमेंट कर रहे हैं, एग्री लाइफलाइन ए कमेंट कर रहे हैं, अपना उमेश बी कमेंट कर रहे हैं, यशवीर ए, सागर ए, बहुत बढ़िया। अरे सब लोगों के राइट आंसर आ रहे हैं, मेरे को तो उम्मीद नहीं थी। मनकेश, रवीना, मनकेश, सुनील, अनमोल, यशवीर, बहुत बढ़िया, अपना उमेश, सभी लोगों के राइट आंसर आ गए। मेरे को एक जने से उम्मीद नहीं थी कि एक भी जना राइट आंसर कर सकता है, ठीक है। सभी लोगों के आंसर क्या है, एकदम गलत है, ठीक है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, जो किसी ने भी कमेंट नहीं किया। मैंने आपको पहले बोला था कि क्वेश्चन को बहुत ढंग से सुन लेना, क्या बोला था? क्वेश्चन को बहुत ढंग से सुन लेना, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। मैंने एक तो आपसे पूछा है बाय वेट, बाय वेट में भी आपसे मैंने पूछा है उसका परसेंटेज क्या होगा, ठीक है, ये चीज ध्यान रखिएगा। अगर मैं आपसे बाय वॉल्यूम पूछता, क्या पूछता, बाय वॉल्यूम पूछता, तो आपका राइट आंसर क्या हो जाता, राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर एक हो जाता। क्या क्या हो जाता दोस्तों, ऑप्शन नंबर एक हो जाता right answer. Supriya Chaudhary right answer, okay ठीक है। अब आप इसको लिख लीजिए, इसके दो चार मैं आपको इंपॉर्टेंट टेबल बना के लिखवा देता हूं, ठीक है। इसको आप लोगों को याद भी रखना है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टेबल बनवा रहा हूं। इस तरह के आप अपने नोटबुक के अंदर एक टेबल ड्रॉ कर लीजिए, यहां पर लिख लीजिए बाय वेट, क्या लिखेंगे, बाय वेट लिखेंगे, और यहां पर लिखेंगे बाय वॉल्यूम, क्या लिखोगे, बाय वॉल्यूम। ये तो होता है आयतन, ये होता है वजन। अब यहां पर हमें हमारे जो तीनों चारों आ, आ, वो हैं उनको गैसों को लिखना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लिखेंगे दोस्तों किसके बारे में, सबसे पहले हम लिख लेते हैं CO2 के बारे में। किसके बारे में लिखेंगे, CO2 के बारे में लिखेंगे। CO2 का बाय वेट ध्यान रखना कितना है, 0.045 है, ठीक है। बाय वेट कितना है, 0.045 है। बाय वॉल्यूम आप लोगों को ध्यान रखना है 0.030, ठीक है, 0.030 हो जाएगा। जीरो नहीं भी लगाओगे तो भी काम चल जाएगा, ठीक है। दोनों पॉइंट। अगर हम बात करें नाइट्रोजन की, किसकी बात करें, नाइट्रोजन की, अगर वेट से पूछे तो 75.2 कितना हो जाएगा, सॉरी 75.52 हो जाएगा, 75.52 ये हो जाएगा किसका, बाय वेट। अगर आपसे वॉल्यूम में पूछ रहा है तो अठहत्तर पॉइंट जीरो अट्ठासी हो जाएगा। कितना हो जाएगा, अठहत्तर पॉइंट जीरो अट्ठासी हो जाएगा। ये भी आप लोगों को ध्यान रखनी है। अगर बात करें हम ऑक्सीजन की दोस्तों, अगर आपसे वेट के अंदर पूछा जाए तो ऑक्सीजन का कितना हो जाएगा, one point two, one point two eight two हो जाएगा, वन पॉइंट टू एट टू हो जाएगा। अगर आपसे वो इसके अंदर पूछ रहा है तो इसमें कितना हो, सॉरी ऑक्सीजन का, आ, हाँ ऑक्सीजन का हो जाएगा 23%। कितना हो जाएगा, ये आर्गन का लिख दिया मैंने, किसका लिख दिया, आर्गन का लिख दिया था, ठीक है। ऑक्सीजन का हो जाएगा लगभग 23.14, कितना हो जाएगा, 23.14 हो जाएगा। और इसका हो जाएगा 20.94, कितना हो जाएगा, 20.94 के आसपास हो जाएगा। बात की जाए आर्गन की, ध्यान रखना कई बार एग्जाम में आर्गन पूछ लेते हैं, और आर्गन का होता है zero point four one point two five, कितना होता है आर्गन का, लिख लीजिए 1.285, ठीक है। और कई बार आपसे इसके अंदर भी पूछ लिया जाता है तो 0.93 होता है, ठीक है। तो ये सारे के सारे डाटा है परसेंटेज के अंदर, किसके अंदर है, परसेंटेज के अंदर है। इसको फटाफट एक बार लिख लीजिए। Raj Verma, okay okay okay, हाँ बहुत बढ़िया, इसको एक बार सभी लोग लिख लीजिए, याद रखेंगे सर, हाँ याद रखना जरूरी है, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और आजकल इनमें से क्वेश्चन नहीं पूछे जाएंगे, आजकल जो पेपर बनाने वाले हैं ना बहुत ज्यादा डेढ़ होशियार हो गए। सारी एग्जाम की सारी आप बुक्स पढ़ोगे, सारी बुक्स के अंदर ये वाली टेबल आती है और इस वाली टेबल आप लोगों ने सबने रट रखी है, लेकिन इस टेबल का किसी को पता ही नहीं है। सही बोल रहा हूं एकदम, ठीक है। तो इस टेबल को भी आप लोगों को याद रखनी है, इसको आप कंपैरिजन करके इस तरीके से भी याद कर सकते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, फटाफट एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, हॉरिजॉन्टल मूवमेंट ऑफ एयर, हवा का ऊर्ध्वाधर गति करना। क्वेश्चन क्या है? हवा का ऊर्ध्वाधर गति करना क्या कहलाता है? विंड कहलाता है, एयर करंट कहलाता है, स्क्वेल्स कहलाता है, या ऑल ऑफ दीज, ठीक है। फटाफट कमेंट कर दीजिए, हवा का हॉरिजॉन्टल गति करना क्या कहलाएगा? क्या वो हवा कहलाएगा, क्या वो प्रवाह कहलाएगा, क्या तूफान कहलाएगा, क्या, ठीक है, या उपरोक्त सभी? फटाफट कमेंट करेंगे। आ, सुप्रिया एकदम राइट कमेंट किया है, ओके। राज वर्मा सर मालूम नहीं है, कोई बात नहीं, मालूम नहीं है तो अब याद रखिएगा, ठीक है। बहुत बढ़िया, अनमोल विंड कमेंट कर रही हैं, यशवीर ए कमेंट कर रहे हैं, हरिओम भी ए कमेंट कर रहे हैं, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, ठीक है। सभी लोगों का एग्री लाइफलाइन, सॉरी, हाँ, सुप्रिया, सुनील, राज वर्मा, सुनील, सभी लोगों का राइट आंसर है। और राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर एक, ठीक है। अगर हवा हॉरिजॉन्टल मूवमेंट कर रही है, अगर हवा ऊर्ध्वाधर गति कर रही है, क्या कहलाएगी? विंड कहलाएगी। क्या कहलाएगी? विंड कहलाएगी। अगर हम बात करें एयर करंट दोस्तों, एयर करंट क्या कहलाता है? अगर हवा वर्टिकल कर रही है, अगर यहां पर क्वेश्चन में हॉरिजॉन्टल की जगह क्या आता? वर्टिकल लिखा आता, क्या आता दोस्तों? वर्टिकल मूवमेंट लिखा आता, तो वर्टिकल मूवमेंट में क्या हो जाता? इसका right answer option number B हो जाता, एयर करंट हो जाता। क्या हो जाता दोस्तों? एयर करंट हो जाता, ठीक है। तो एयर करंट क्या होता है? Vertical movement of wind. Wind क्या होता है? Horizontal movement of wind. बात करें स्क्वैश या तूफान की, तो इसकी बात करें दोस्तों, ये होते हैं wind of high speed. High speed, जो हाई स्पीड दोस्तों जो विंड होती है उसे हम क्या बोलते हैं? स्क्वैश बोलते हैं, ठीक है। High speed wind, high speed wind, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों, नेक्स्ट है कि the solar constant value is, सौर स्थिरांक का मान क्या होता है? फटाफट राइट आंसर कमेंट करेंगे। आ, दीपा यादव मेरा भी गलत हो गया सर, कोई बात नहीं, गलत हो गया तो पढ़ लिया करो थोड़ा बहुत, गलत नहीं होगा, ठीक है। आ, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, ठीक है। आ, मनकेश मोरवाल, अरे लाइक कर दो सर की क्लास को, कितना अच्छा, ओके ओके ओके, अच्छा लग रहा है तो लाइक कर दीजिए, अगर नहीं लग रहा तो डिसलाइक कर दीजिए, ठीक है। अभी इसका राइट आंसर कमेंट करेंगे, इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए है 1.994 कैलोरी पर सेंटीमीटर पर मिनट। नेक्स्ट है 1.94 calorie per centimetre square per minute. Next है 1353 watt per metre square, बहुत ए एंड बी। फटाफट कमेंट कर दीजिए। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अपने अपने जो राइट आंसर है उनको चिपका दीजिए, इतना टाइम नहीं लगना चाहिए। इतना इजी क्वेश्चन और इतना तुम टाइम लोगे, ऐसे कैसे काम चलेगा। वैसे है बहुत हार्ड ये, ऑप्शन के हिसाब से हार्ड है, लेकिन तुक्का लगाने के हिसाब से सही है, ठीक है। आ, महिमा डी कमेंट कर रही है एग्री लाइफलाइन, हाँ सबका आ, सभी करो, okay like agree, okay. Sunil B comment कर रहे हैं, रवीना डी कमेंट कर रही है, दीपा डी कमेंट कर रही है, ठीक है। जो लोग डी कमेंट कर रहे हैं ना, वो एक बार ये भी बता दीजिए कि जो ये तेरह सौ तिरपन वॉट पर मीटर स्क्वायर दे रखा है, ये किस हिसाब से दे रखा है, एक बार बता दीजिए अगर आप लोग इसका आंसर कमेंट कर रहे हैं तो, ठीक है। रवीना वगैरह, सुनील, दीपा यादव, ठीक है, मनकेश मोरवाल, सभी बता दीजिए एक बार, ठीक है दोस्तों। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। कौन सा हो जाएगा? Option number D is the right answer of this question, ठीक है। इसमें ध्यान रखिएगा, कई बार बहुत ज्यादा क्वेश्चन को कंफ्यूज कर देता है इस और इस आ, जो ये दोनों ऑप्शन है, बस थोड़ा सा डिफरेंस ये है कि सेंटीमीटर स्क्वायर आएगा। आपको पहले क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ना है, ठीक है, फिर आपको आंसर करना है। तो यहाँ पे क्वेश्चन में स्क्वायर आता तो ये राइट आंसर हो जाता, ठीक है। तो दूसरी बात ध्यान रखना, तेरह सौ तिरपन वाट पर मीटर स्क्वायर होता है, ये होता है एसआई यूनिट के अनुसार। किसके अनुसार होता है दोस्तों? एसआई यूनिट के अनुसार होता है, ठीक है। किसी ने भी नहीं किया अभी तक कमेंट। एसआई यूनिट के अनुसार सोलर कांस्टेंट का मान पूछ लिया जाए, क्वेश्चन दे दिया सीधा ही, क्वेश्चन क्या दे दिया? हाँ, अगर क्वेश्चन आप लोगों को पहले ही दे दे कि एसआई यूनिट के अकॉर्डिंग सोलर कांस्टेंट है, इसकी क्या वैल्यू होगी, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? तेरह सौ तिरपन वॉट हो जाएगा पर मीटर स्क्वायर। सर ऐसे कंफ्यूजन है, बता दीजिए प्लीज। देखिए जिसे कंफ्यूजन है एक बार वापस सुन लीजिए, ठीक है, एक बार वापस सुन लीजिए। देखो सोलर कांस्टेंट का मान अगर आप पढ़ोगे मेनली बुक के अंदर क्या दे रखा है, ये दे रखा है, ठीक है। अब इस मान के अंदर, इस मान के अंदर मैंने क्या किया, कंफ्यूजन बढ़ाने के लिए ये जो ऑप्शन है सेंटीमीटर स्क्वायर, इसको ओनली सेंटीमीटर रखा है, ये इसका राइट आंसर बिल्कुल भी नहीं है। ध्यान रखना सेंटीमीटर स्क्वायर पर मिनट होता है, सेंटीमीटर नहीं होता। दूसरी बात ध्यान रखना, तेरह सौ तिरपन अगर इसका आप ऐसा यूनिट के अंदर मान निकालते हो तो मान क्या आता है, तेरह सौ तिरपन पर तेरह सौ तिरपन वाट पर मीटर स्क्वायर आता है। तो ये चीज आपसे पूछ ली जाती है कि एसआई यूनिट के अकॉर्डिंग इसका मान क्या है, तो ध्यान रखना तेरह सौ तिरपन वाट पर मीटर स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the albedo of crop surface is ranging from, ठीक है, फसल की सतह का अल्बिडो होता है कितना होता है, फटाफट कमेंट कर दीजिए। सर मुझे तो कुछ भी नहीं पता, तुक्का आ, लगा सकते हैं। Okay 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 okay. Oldest unit है लक्स, नहीं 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 नहीं, ठीक है, ऐसा यूनिट है, वेरी गुड मनकेश, वेरी गुड।
ओके ओके ओके, अब इसका राइट आंसर कमेंट कर दीजिए, इसका राइट आंसर क्या होगा? बहुत इंपॉर्टेंट है आपके क्वेश्चन, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आ, हंसराज बी कमेंट कर रहे हैं, अनमोल बी कमेंट कर रही हैं, के के ए कमेंट कर रहे हैं, सुनील बी, दीपा यादव बी, बहुत बढ़िया, सुनील बी कमेंट कर रहे हैं, एल के ए कमेंट कर रहे हैं, मीना चौधरी बी कमेंट कर रही हैं, अनमोल वशिष्ठा, बहुत बढ़िया, सभी लोगों का एकदम राइट आंसर है। हंसराज, सुनील, नीतू, दीपा, सुनील, मीना, सुप्रिया, महिमा, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ठीक है। B is the right answer. तेईस से तीस परसेंट, देखो बहुत बार अल्बिडो का क्वेश्चन आते हैं सुपरवाइजर वगैरह, जेट वगैरह के अंदर, ठीक है। अगर आपसे क्रॉप सरफेस का एल्बिडो पूछा जाता है कितना हो जाएगा? तेईस से तीस प्रतिशत हो जाएगा। कितना हो जाएगा? तेईस से तीस परसेंट हो जाएगा। अगर बात करें किसकी दोस्तों, फ्रेश स्नो की, ठीक है, किसकी बात करें? फ्रेश स्नो की बात करें तो फ्रेश स्नो का होता है दोस्तों, फ्रेश स्नो का होता है पिचहत्तर सौ पिचानवे परसेंट, पिचहत्तर से पिचानवे। और जो खाली सोइल होती है, खाली मर्दा, खाली मर्दा का होता है पंद्रह से सत्रह परसेंट। बोर सोइल क्या बोला जाता है इसको इंग्लिश में? बोर सोइल बोला जाता है। अब कुछ लोग सोच रहे होंगे सर ने पूरी रामायण बता दी लेकिन हमको तो एल्बिडो ही नहीं पता कि एल्बिडो होता क्या है। एल्बिडो का मतलब होता है जितनी भी सोलर रेडिएशन रिफ्लेक्ट होती है, कहां से? सोइल से, reflected soil solar radiation without change in quality, उसकी क्वालिटी के अंदर चेंज हुए बिना उसको रिफ्लेक्ट होना क्या कहलाता है? एल्बिडो कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, atmospheric pressure is measured by, वातावरणीय दाब किससे मापा जाता है? बहुत इजी क्वेश्चन है, फटाफट इसका राइट आंसर कमेंट कर दीजिए जब तक पानी पी लेता हूं मैं, ठीक है। हम्म ओके, एटमॉस्फेरिक प्रेशर सभी लोगों के राइट आंसर आना स्टार्ट हो चुके हैं, बहुत बढ़िया, ठीक है। कुछ लोग डी कमेंट कर रहे हैं, कुछ सी कमेंट कर रहे हैं, ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। रवीना प्रजापत, सुनील, राम प्र, राम प्रजापत, सुप्रिया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, सभी लोगों का एकदम राइट आंसर है, ठीक है। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, aneroid barometer. Aneroid barometer से क्या मापा जाता है? एटमॉस्फेरिक प्रेशर, वातावरणीय दाब। बहुत बार जेट के अंदर पूछा गया है, सुपरवाइजर के अंदर पूछा हुआ है, ठीक है, तो इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बात करें दोस्तों अल्टीमीटर, ध्यान रखना हाइट मापने के लिए काम आता है। अल्टीमीटर किसके लिए काम आता है? हाइट मेजर करने के लिए, हाइट, ठीक है, ऊंचाई मापने के लिए।
सर एल्बिडो का मतलब एक बार फिर बता दो प्लीज, नहीं समझ में आया, एक बार बताते हैं। एटमॉस्फेयर की बात कर, सॉरी एटमोस, एटमोमीटर की बात करें तो एटमोमीटर होता है लीफ के लिए, लीफ का जो टेम्परेचर होता है, लीफ टेम्परेचर के लिए। बात करें दोस्तों एनीमोमीटर, एनिम, एनीमोमीटर ध्यान रखना विंड की वेलोसिटी के लिए, किसके लिए होता है? Wind velocity, wind velocity, velocity या विंड स्पीड, हवा की गति मापने के लिए काम आता है एनीमोमीटर। ध्यान रखना, एक तो होता है एनीमोमीटर, एक होता है विंड वैन। पापा का परा बहुत दिन बाद पधार चुके हैं हमारी क्लास के अंदर, ठीक है। एक होता है एनीमोमीटर, और एनीमोमीटर को तो मापता है विंड, हवा की गति को। और कई बार पूछा जाता है कि हवा की दिशा किससे मापी जाती है, तो ध्यान रखना विंड मैप से हवा की जो दिशा है वो मापी जाती है। इस चीज का आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। बात करें दोस्तों, आ, हाँ एल्बिडो, जिनको एल्बिडो नहीं समझ में आया, एल्बिडो का मतलब होता है ये सूरज है, यहां से क्या आ रही है, सोलर रेडिएशन आ रही है। ये हमारा क्रॉप सरफेस एरिया है, इधर थोड़ी बहुत क्या पड़ी हुई है दोस्तों, यहां पर पड़ी हुई है बर्फ, ठीक है, यहां खाली सोइल पड़ी हुई है। समझ लीजिए, ध्यान रखना, ये जो सोलर रेडिएशन अगर हमारी बर्फ के ऊपर पड़ेगी, जो बर्फ है उसके ऊपर पड़ेगी, तो ये सारी की सारी कितनी, लगभग पिछहत्तर परसेंट से लगभग अप्रोक्स पिछहत्तर परसेंट जो रेडिएशन होती है वो वापस चल जाएंगी बिना उसकी क्वालिटी के अंदर चेंज हुए। इसे ही हम क्या बोलेंगे, एल्बिडो बोलेंगे। अगर क्रॉप की सरफेस की बात करें लगभग 20 से 25 परसेंट, लगभग सॉरी 23 से 30 परसेंट। अगर बात करें खाली सॉइल की तो 15 से 17 परसेंट रेडिएशन वापस चल जाती है बिना उपयोग हुए, उनकी क्वालिटी में बिल्कुल चेंज नहीं होता। इस चीज का आप लोगों को ध्यान रखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, relative humidity is measured by, सापेक्षित आर्द्रता किससे मापी जाती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। Hygrometer, psychrometer, hydrometer, both and A and B. फटाफट कमेंट कर दीजिए किससे मापी जाती है। सर नमस्ते, विनीत चौधरी नमस्ते। लाइट कौन आ रही मेरे घरा, फोन भी चार्ज कौन, पापा का परा। बहुत बढ़िया, लाइट नहीं आ रही है, कोई नहीं। आ, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, सभी लोगों के बहुत बढ़िया आंसर आ रहे हैं, ठीक है, बहुत बढ़िया। अब इसका राइट आंसर हो जाएगा बोथ ए एंड बी। कौन सा हो जाएगा? बोथ ए एंड बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है। साइकोमीटर और हाइड्रोमीटर दोनों से क्या मापी जाती है? सापेक्षित आर्द्रता मापी जाती है। इस चीज का आप लोगों को ध्यान रखना है। अगर आपसे पूछी जाए किसके बारे में दोस्तों, अगर आपसे पूछा जाए हाइग्रोमीटर से, तो ये मापता है रिलेटिव ह्यूमिडिटी। एक सेकेंड, हाँ ओके ओके ओके। जो हाइड्रोमीटर होता है दोस्तों, जो हाइड्रोमीटर होता है इसका काम होता है रिलेटिव डेंसिटी ऑफ लिक्विड्स। क्या मापता है ये? Relative density, relative density, relative density of liquids, of liquids. अब थोड़ा स्पीड से चलेंगे, पंद्रह मिनट बची है, फटाफट अपने राइट आंसर कमेंट करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है evapo evapotranspiration is measured by, वाष्पोवात्सर्जन मापा जाता है। फटाफट कमेंट कीजिए, वाष्पो वाष्पोत्सर्जन किससे मापा जाता है, फटाफट कमेंट कर दीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। सर नहीं आएंगे क्या? सर नहीं आएंगे? आएंगे ना, ठीक है। इसका राइट आंसर कमेंट कर दीजिए, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। बहुत आएगा, हाँ बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ठीक है। सचिंद्र बहुत बढ़िया, मन के सचिंद्र, सभी लोगों के राइट आंसर आना स्टार्ट हो चुके हैं। दीपा, दीपा यादव, आ, पापा का परा, दीपा यादव, मनके, सुचिंद्र, सभी लोगों के एकदम राइट आंसर दोस्तों। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? लाइसीमीटर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? लाइसीमीटर इसका राइट आंसर हो जाएगा। बात की जाए लैक्टोमीटर की, देखो लैक्टोमीटर लाइसीमीटर बहुत बार कंफ्यूज हो जाते हैं। लैक्टोमीटर से डेंसिटी ऑफ मिल्क मापी जाती है, या फिर आप बोल सकते हो फैट परसेंटेज इन मिल्क किससे मापी जाती है? लैक्टोमीटर से। लैक्टोमीटर से क्या मापा जाएगा? फैट परसेंट मापी जाएगी, फैट परसेंट मापी जाएगी, डेंसिटी ऑफ मिल्क मापी जाएगा, डेंसिटी ऑफ मिल्क मापा जाएगा। देखो मिल्क की डेंसिटी लैक्टोमीटर। क्वेश्चन पूछा जाए लिक्विड्स की, अगर डायरेक्ट आपसे लिक्विड की पूछ रहा है हाइड्रो हाइड्रोमीटर आ जाएगा। क्रेस्कोग्राफ ये मापता है ग्रोथ ऑफ प्लांट, प्लांट की जो ग्रोथ है, growth of growth of plant क्या मापता है? प्लांट की वृद्धि मापता है। हेलीग्राफ दोस्तों, हेलीग्राफ जो सूरज के जो रोशनी आती है वो कितने घंटे में आ रही है, कितना परसेंट में आ रही है, वो सब मापता है हेलीग्राफ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है soil specific gravity is measured by, मृदा का सापेक्षित ग्रेविटी, स्पेसिफिक ग्रेविटी किससे मापी जाती है? ठीक है, फटाफट राइट आंसर कमेंट करेंगे। बहुत बढ़िया, सुप्रिया चौधरी, दीपा यादव, फैट परसेंट, पापा का परा, 290 की स्पीड में चलो। अरे 290 क्यों? 5G की स्पीड, 5G की स्पीड कितनी फास्ट होती है पता है ना, वैसी स्पीड में चलना है अपन को। रोज तो क्लासें लेनी है, इनको लिखना है, इस चीज का आप लोगों को ध्यान रखना है, ठीक है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ठीक है, बहुत बढ़िया, सभी लोगों का एकदम राइट आंसर आ रहा है। Option number B is a right answer. Pycnometer आ जाएगा इसका, कौन सा आ जाएगा? पिक्नोमीटर। जो लोग पायरोमीटर कमेंट कर रहे हैं वो ध्यान रखना, ये आता है direct solar radiation, direct solar radiation, direct solar radiation की बात करें दोस्तों तो ये डायरेक्ट सोलर रेडिएशन मापी जाती है किससे? पायरोमीटर से। अपने क्वेश्चन आ रहा है मृदा की सापेक्षित जो ग्रेविटी होती है या स्पेसिफिक ग्रेविटी होती है वो मापी जाती है पिक्नोमीटर से। किसने मापी जाती है? पिक्नोमीटर से मापी जाती है। ये चीज आप लोगों को ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है wind direction is measured by, हवा की दिशा। क्या पूछा है क्वेश्चन है? हवा की दिशा पूछ रहा है, ठीक है। तो हवा की दिशा किससे मापी जाती है? फटाफट कमेंट कर दीजिए इसका राइट आंसर, ठीक है। सर हमारा नाम नहीं ले रहे, अशोक पाल जी आपका नाम भी ले रहे हैं, आपके कमेंट हमें शो ही नहीं हो रहे, ठीक है। अभी आपका हमें कमेंट शो हुआ है, हमने आपका नाम ले लिया, ऐसी कोई बात नहीं है। अभी इसका राइट आंसर कमेंट कीजिए कि wind direction is measured by anemometer, wind vane, tensiometer या मैनोमीटर। फटाफट कमेंट कर दीजिए। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ठीक है। यशवीर भी कमेंट कर रहे हैं। दीपा लाइक नहीं किया ना अभी तक, अरे लाइक नहीं किया कोई बात नहीं, समझना जरूरी है, कितने लोग पढ़ पा रहे हैं वो जरूरी है। लाइक कमेंट से कुछ नहीं होता, करो तो बहुत बढ़िया है, नहीं करो तो उससे भी बढ़िया है, ठीक है। सूरज यादव, ऋषभ, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, सभी लोगों का एकदम राइट आंसर है। विंड वैन इसका राइट आंसर हो जाएगा। हमने आपसे क्या पूछा है? हवा की दिशा पूछी है। अगर आपसे हवा की गति पूछी जाती, क्या पूछी जाती? हवा की गति पूछी जाती, तो हवा की गति किससे होती है? एनीमोमीटर से होती है, और हवा की दिशा विंड वैन से होती है। दोनों चीज आप लोगों को ध्यान रखनी है, ठीक है। नेक्स्ट बात करें टेंशियोमीटर की, तो ये मापता है दोस्तों सोइल मॉइस्चर को। किसको मापता है? सोइल मॉइस्चर को मापता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। सारी एग्जाम्स के अंदर एक इंस्ट्रूमेंट का क्वेश्चन पूछा जाता है, ये चीज आपको ध्यान रखना है। मैनोमीटर मापता है दोस्तों रूट प्रेशर। क्या मापता है ये? ये मापता है रूट प्रेशर, रूट प्रेशर मापता है। ये चीज आप लोगों को ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, imaginary lines connecting point of equal atmospheric pressure, ठीक है। वातावरण के दाब को समान अनुपात पर मिलाने वाली काल्पनिक रेखाएं क्या कहलाती हैं? फटाफट कमेंट करें। आइसोहाइट, ऑप्शन नंबर बी है आइसोथर्म, ऑप्शन नंबर सी है isobar and option number D है आइसोटेक। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में पूछा हुआ है। फटाफट राइट आंसर कमेंट कर दीजिए। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। सुप्रिया चौधरी, दीपा यादव, मनकेश मोरवाल, पुष्पेंद्र सिंह राठौड़, बहुत बढ़िया, सभी लोगों के एकदम राइट आंसर आ रहा है, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, isobar is a right answer, ठीक है दोस्तों। ये आज की हमारी क्लास थी, अभी के लिए इतना ही, बाकी की क्लास कल होगी। और इस ये वाला जो टॉपिक है वो लगभग तीन से चार दिन चलेगा। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है अपना एग्रीकल्चरल मेट्रोलॉजी, और बहुत अमेजिंग अमेजिंग आप लोगों के लिए क्वेश्चन लाए जाएंगे। जिस तरीके से सबसे ज्यादा बेनिफिट क्या है, आप लोगों को टॉपिक वाइज क्वेश्चन मिल पा रहा है। कभी भी इंग्लिश के अंदर टॉपिक वाइज क्वेश्चंस की बुक आती नहीं है। अगर आपको टॉपिक वाइज कोई टॉपिक पढ़ लिया आप लोगों ने, सबसे अच्छी बात है कि मैं आपको लोगों को लिंक सुबह ही प्रोवाइड करा देता हूं, तो आप लोग इसकी थ्योरी पढ़ लीजिए। इससे क्या होगा, जो क्वेश्चन आप लोगों को सॉल्व करवाए जा रहे हैं उससे आप लोगों को बहुत फायदा होगा। क्या होगा?
बहुत ज्यादा फायदा होगा अगर आप थ्योरी पढ़ के आ रहे हैं। तो थ्योरी पढ़ के आइए, आप लोगों को पहले से पता होता है आज क्लास किसकी होने वाली है। सुबह ही लिंक को ओपन करके देख लीजिए कि आज क्लास किसकी है, ठीक है, कौन सा टॉपिक चलने वाला है, उसकी अगर आप थ्योरी पढ़ेंगे तो आप लोगों को बहुत ज्यादा अच्छे से समझ आएगा और वो क्वेश्चन होगी आपकी प्रैक्टिस भी होगी, ठीक है। अभी के लिए इतना ही, सभी को गुड नाइट, मिलते हैं कल, धन्यवाद।